सो हेलो एवरीवन, आज के पहले वीडियो में आप सबका स्वागत है। एंड एक और चीज़ मैं आपको स्टार्टिंग में बता दूं कि अगर आपको लग रहा है आज का वीडियो लेट है तो यस, आज का वीडियो लेट है और आज का वीडियो थोड़ा डिफरेंट भी है क्योंकि दिन का जो पहला वीडियो होता है, खासकर जब मार्केट ओपन होता है तो हमारा वीडियो न्यूज़ के ऊपर होता है। बट आज हमारा वीडियो न्यूज़ के ऊपर नहीं बल्कि एक रिक्वेस्ट के ऊपर है। मैं आपको सबसे पहले वो रिक्वेस्ट दिखा देता हूँ, लेकिन उससे भी पहले अगर आपने कल के नई वीडियो ये वीडियोस को नहीं देखा है सो डेफिनेटली अगर आप चाहो तो जा करके इन वीडियोस को देख सकते हो, आपको चैनल पर ये वीडियोस मिल जाएंगे, ठीक है। एंड सबसे पहले रिक्वेस्ट पे चलते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये रिक्वेस्ट है, इन्होंने कहा है कि Time Technoplast पर एक वीडियो, तो वही रिव्यू करेंगे, मेनली रिकमेंडेशन नहीं होगा, सिर्फ एनालिसिस करेंगे एजुकेशनल पर्पस से जो है। देखेंगे, आप भी देखना वीडियो को, मैं भी एजुकेशनल पर्पस से ही वीडियो को बना रहा हूँ। तो चलते हैं सबसे पहले Time Technoplast पे। तो मार्केट कैप आप देख लो, सत्ताईस सौ करोड़ का मार्केट कैप है, एक स्मॉल कैप कंपनी है, ठीक है। और स्मॉल कैप कंपनी का सीधा मतलब क्या निकलता है कि रिस्क काफ़ी ज़्यादा हो जाता है एंड रिस्क के साथ जो है वो रिवॉर्ड भी काफ़ी ज़्यादा हो जाता है स्मॉल कैप्स में। एक और चीज़ वो ये है कि आपको हमेशा स्मॉल कैप्स को लॉन्ग टर्म, मतलब मैं हमेशा स्मॉल कैप्स को लॉन्ग टर्म के हिसाब से ही देखता हूँ। तो इस वीडियो में मैं स्मॉल मतलब इस Time Technoplast के ऊपर लॉन्ग टर्म कोई अपॉर्चुनिटी है या नहीं है एंड कंपनी कैसी है उसको एजुकेशनल पर्पज से स्टडी करेंगे इस वीडियो में। तो इसके लिए क्या-क्या हम करते हैं जो हम रेगुलरली करते हैं कि सबसे पहले बिजनेस देखना है, फिर फंडामेंटल्स देखना है एंड then उसके बाद टेक्निकल्स को देखना है। एंड इस प्रोसेस में हमारा वीडियो चलेगा, तीनों को ही हम डिस्कस करेंगे। और वीडियो स्टार्ट करने के पहले एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, वो ये है कि आ, मुझे पहले भी काफ़ी कमेंट आए थे, दो तीन कमेंट मुझे पहले भी आए थे एंड रिसेंटली भी आ, एक कमेंट आया जिसमें यार उन्होंने कहा था कि आप जो है टेन मिनट्स या ट्वेल्व मिनट्स इसके आसपास के वीडियोस बनाओ, इससे लंबे वीडियोस मत बनाओ, बिकॉज लोगों के लोगों के पास इतना ज़्यादा पेशेंस नहीं होता है कि वो thirty eight, forty minutes, thirty minutes के वीडियोस को देखे। तो जितना आप छोटा बनाओगे तो लोग उतना अच्छे से आपके वीडियोस को एंजॉय भी कर पाएंगे। तो मुझे भी ये जो है काफ़ी सेंसेबल लगा, ठीक है। तो जिन्होंने भी कमेंट किया था यार, जिन्होंने भी मुझे बोला था शॉर्ट वीडियोस बनाने के लिए, आप सभी को थैंक यू। मुझे ल, मुझे भी लगता है कि यार मैं भी मैं भी थोड़े शॉर्ट वीडियोस ही बनाऊंगा। तो अब शॉर्ट वीडियो को मैं कैसे करूंगा आप वो समझ लो एक बार, ठीक है। तो मैं वीडियो में मेंशन सब कुछ करूंगा, बट जो बिजनेस ओवर मतलब बिजनेस पर्पज से इंपॉर्टेंट होगा या जो फंडामेंटली इंपॉर्टेंट होगा मैं उसे खुद रीड करूंगा एंड जो थोड़ा कम इंपॉर्टेंट होगा उस जगह पे मैं आपको बोल दूंगा आप इस चीज़ को खुद से रीड कर लेना, ठीक है। ओके, सो अब आगे बढ़ते हैं एंड स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे इसे क्लियर कर लेता हूँ। तो बिजनेस पे चलते हैं। तो Time Technoplast आखिर क्या करती है? तो एक multinational conglomerate involve in manufacturing of, देखना, manufacturing of technology and innovation driven polymer and composite products, ठीक है। <clears throat> सॉरी, गला थोड़ा सा इशू कर रहा है, खैर।
तो क्या बनाती है? पॉलीमर एंड कंपोजिट प्रोडक्ट, ठीक है। अगर आपको नहीं समझ में आया कि ये क्या बनाती है, आप टेंशन मत लो, मैं आपको इसके प्रोडक्ट्स क्या क्या है वो मैं आपको इमेजेस दिखा दूंगा, तो आप टेंशन मत लेना। Market leadership, the company is the largest manufacturer of large size plastic drums with a market share of 60%, second largest manufacturer of composite cylinders and third largest intermediate bulk container manufacturer. तो ये जो है आप कह सकते हो जो प्लास्टिक ड्रम्स होती है या जो टंकी होती है, ठीक है, जो टैंक्स होते हैं वो बनाती है। मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है, इमेजेस दिखाऊंगा तो आपको समझ में आएगा। और वो जो है आप अलग-अलग तरह के जो चीज़ें होती है वो बनाती है। प्रोडक्ट सेगमेंट, तो सबसे पहले चलो प्रोडक्ट सेगमेंट में जाने से चलो प्रोडक्ट सेगमेंट डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद एक बार जो है प्रोडक्ट्स को देख लेंगे कि आखिर इसके प्रोडक्ट दिखते कैसे हैं। तो industrial packaging 75% revenue, domestic 68%, international 33%। तो ये जो इंडस्ट्रियल पैकेजिंग है, इंडस्ट्रियल पैकेजिंग 75% रेवेन्यू कंट्रीब्यूट करता है और इस 75 में से जो डोमेस्टिक है वो 66% है और इंटरनेशनल 33% है। और कस्टमर जो है वो majorly chemical and FMCG companies है, मतलब इस कंपनी के जो कस्टमर्स है Time Technoplast के वो majorly chemical and FMCG companies हैं। साथ में आगे भी देख सकते हो Time follows a cost plus model for pricing, जैसे इंफ्रा रेवेन्यू जो है 15% जिसमें पाइप्स आते हैं और ये सब आते हैं। लाइफस्टाइल रेवेन्यू जो है 5% है जिसमें मैट्स आते हैं। ऑटोमोटिव कंपोनेंट्स का रेवेन्यू 5% है। वैल्यू एडेड प्रोडक्ट अगर आप चाहो तो इसे रीड कर सकते हो, ये वही चीज़ है, मतलब वही चीज़ें ही लिखी गई है, जैसे M O X firms, then films, then composite cylinder, composite IBC, ठीक है, आईबीसी क्या होता है वो भी एक तरह का सिलेंडर ही होता है। और have grown at a much higher pace, और ग्रोथ भी इसका कंपनी का काफ़ी अच्छा है, देख सकते हो 23.6%, बट ये ग्रोथ काफ़ी पहले का है, ठीक है। कंपोजिट सिलेंडर्स के बारे में यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। जैसे कि मैं आपको फर्स्ट थोड़ा सा बता देता हूँ कि यहाँ पे ये जो है these are superior alternatives to traditionally used metal cylinders being lighter and rust and corrosion proof and most importantly explosion proof. तो ये कंपोजिट सिलेंडर्स कैसे होते हैं, तो मैं इसके वेबसाइट पे आ चुका हूँ। एंड अगर आप ये देखोगे ये है आईबीसी, ठीक है। आईबीसी आप समझ रहे हो कि क्या चीज़ होता है, और ये एक टैंकर टाइप का ये है। और उसके बाद होता है ये एमओएक्स फिल्म्स, ठीक है, जो यहाँ पे लिखा हुआ था। उसके बाद ये कंपोजिट सिलेंडर, इस तरह का ये कंपोजिट सिलेंडर होता है। इंडस्ट्रियल पैकेजिंग जिसमें जो है 75% रेवेन्यू था, उस इंडस्ट्रियल पैकेजिंग में डोमेस्टिक 66% था एंड 33% जो है इंटरनेशनल था। तो ये है वो इंडस्ट्रियल पैकेजिंग। अगर आप देखोगे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोडक्ट, तो वो इंफ्रा में जो 15% रेवेन्यू था, मैं आपको दिखा देता हूँ हर एक चीज़। इंफ्रा में 15% रेवेन्यू था पाइप्स एंड पेफैब्स में, तो ये देखो ये पाइप्स एंड पेफैब्स यही चीज़ें हैं, ठीक है, इसी में 15% रेवेन्यू था। ऑटोमोटिव कंपोनेंट्स में आप देख सकते हो 5% रेवेन्यू था, तो ऑटोमोटिव कंपोनेंट्स ये चीज़ें हैं, इसमें 5% रेवेन्यू था। अगर आप यहाँ देखोगे लाइफस्टाइल में जो है वो यहाँ पे 5% रेवेन्यू था, जैसे कि मैट्स, तो ये देख सकते हो ये लाइफस्टाइल प्रोडक्ट प्रोडक्ट है, जैसे कि मैट हो गए, पैर पोंछने का ये हो गया, डस्टबिन टाइप का कुछ हो गया, देन ये जो है एक चेयर टाइप का हो गया। <clears throat> Sorry and then material handling, ये भी वही चीज़ ही है, मतलब उसी में इंक्लूड कर लो थोड़ा मोरा आगे पीछे। और वही चीज़ है, अब कहाँ पे यूज़ होगा, F M C G and chemical, तो आ, साथ में इंडस्ट्रियल पैकेजिंग मैंने आपको बता ही दिया, ठीक है। और उसके बाद कंपोजिट सिलेंडर्स क्या होते हैं, तो इस तरह के सिलेंडर्स होते हैं। अब इस तरह के सिलेंडर्स क्या काम आते हैं, तो देख सकते हो पहले जो यहाँ पे मेटल सिलेंडर्स यूज होते थे, <coughs> सॉरी, पहले जो यहाँ पे मेटल सिलेंडर्स यूज होते थे और यहाँ पे उसका जो है एक ऑल्टरनेटिव है, लाइटर है, रस्ट एंड कोरोजन प्रूफ है। मतलब यहाँ पे ट्रेडिशनल जो मेटल सिलेंडर्स होते थे उसका एक रिप्लेसमेंट तो है ही, क्यों? क्योंकि ये बहुत हल्का है, रस्ट प्रूफ है, कोरोजन प्रूफ है, मतलब यहाँ पे रस्ट वस्ट लगेगा नहीं, जंग नहीं लगेगा। And most importantly explosion proof है, मतलब ये एक्सप्लोड नहीं होगा, क्योंकि सिलेंडर ब्लास्ट की बहुत सारी चीज़ें आपको आपने सुना होगा, तो वो एक्सप्लोड भी नहीं होगा। साथ में कंपोजिट कंपनी का कैपेसिटी कितना है वो सब चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हो। अब एम ओ एक्स फिल्म्स क्या होता है, तो एम ओ एक्स फिल्म जो होता है वो यहाँ पे क्या होता है कंपनी ने वो नहीं लिखा है, ये एक्चुअली होता है मल्टी लेयर्ड लैमिनेटेड फिल्म्स, ठीक है, मल्टी लेयर्ड लैमिनेटेड फिल्म्स होता है। और कंपनी ने कुछ खास मेंशन नहीं किया कि एक्चुअली क्या होता है, अगर आप चाहो तो गूगल करके देख सकते हो, ठीक है। और कंज्यूमर पैकेजिंग बिजनेस, और यहाँ पे देख सकते हो ये जो है entered into a collaboration with Dow packaging and speciality plastic to manufacture pack expert packaging technology which enables transition from larger traditional rigid containers to flexible packaging options. तो ये जो है इंडस्ट्रियल पैकेजिंग, इसकी बात की जा रही है कि यहाँ पे जो है लार्ज ट्रेडिशनल कस्ट जो पैकेजिंग के लिए यूज़ होता था कंटेनर्स, उसको फ्लेक्सिबल पैकेजिंग ऑप्शंस में इन्होंने चेंज कर दिया, ठीक है। और ये वो चीज़ है। तो अब आगे भी बात करेंगे, ठीक है। <clears throat> सॉरी अगेन, गला थोड़ा सा ज़्यादा ही ख़राब है, आप समझ ही सकते हो। खैर यहाँ पे प्रोमोटर प्लेज के बारे में बात करते हैं, तो यहाँ पे आप खुद ही इस चीज़ को रीड कर लेना, प्रोमोटर प्लेज यहाँ पे कितना प्लेज किया था, कब प्लेज किया था, वो सब कुछ। खैर <clears throat> सॉरी अगेन। एंड उसके बाद जो है यहाँ पे ये अबूरी का कंपोजिट केसेस कुछ हुआ था, उसको अगर आप चाहो तो यहाँ पे रीड कर लेना। मैं सीधे चले जाऊँगा इसके इन्वेस्टर, सबसे पहले इसी पे आ जाता है। तो यहाँ पे अब यहाँ पे मैंने आपको क्या क्या बता दिया, एम एक्स फिल्म्स बता दिया कि ये मल्टी लेयर्ड फिल्म होता है और स्ट्रॉन्ग होता है, स्ट्रेंथ के लिए यूज़ किया जाता है, देख करके समझ सकते हो। ये कंपोजिट सिलेंडर बता दिया, इंडस्ट्रियल पैकेजिंग बता दिया, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोडक्ट बता दिया, ऑटो कंपोनेंट बता दिया, लाइफस्टाइल बता दिया, और ये जो है मटेरियल हैंडलिंग एंड आईबीसी, वो मैं आपको दिखाता हूँ, वेट, वहाँ पे ये मेंशन नहीं था, ये न्यूली इंट्रोड्यूस्ड है, आप ये भी समझ सकते हो, ठीक है। और अगर मैं नीचे जाऊँ तो यहाँ पे चलो और नीचे चलते हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है, कि पॉलीमर प्रोडक्ट्स मैंने आपको बताया था कि ये polymer product and composite product में काम करती है, तो वहाँ पे किसमें कितना ग्रोथ है, जैसे कि ये पॉलीमर प्रोडक्ट है जो यहाँ पे देख सकते हो, इसका ग्रोथ जो है फोर्टीन परसेंट है, एंड जो कंपोजिट प्रोडक्ट है उसमें ग्रोथ ट्वेंटी फाइव परसेंट है।
और, और अगर नीचे चले तो यहाँ पे और भी चीज़ें आप देख सकते हो, जैसे कि यहाँ पे आईबीसी जो बिजनेस है जो मैंने आपको वहाँ पे दिखाया उसमें ग्रोथ आ रहा है क्या, तो यस फाइनेंशियल ईयर 22 में जो है चार हज़ार एक सौ था जो कि बढ़ करके पाँच हज़ार हो चुका है, बाईस परसेंट का ग्रोथ है। और वॉल्यूम्स में भी आप ग्रोथ यहाँ पे देख सकते हो। और नीचे चलेंगे एंड यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर हाईलाइट्स खत्म होते हैं। और ये अगर आप चाहो तो रीड कर लेना पॉज करके, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो चीज़ है, ये जो है इनोवेटिव पॉलीमर प्रोडक्ट, जिसमें क्या क्या चीज़ है। सबसे पहला तो drums and containers, jerry cans मतलब छोटे छोटे जो कैंस होते हैं, बड़े बड़े कंटेनर्स होते हैं। और यहाँ पे जो <clears throat> सॉरी कोनी पैक करके जो है मतलब छोटे छोटे बाल्टी टाइप के ही होते हैं समझ लो। एंड ये जो है पाइप्स, डी डब्ल्यू सी, ठीक है, ये सब जो इंफ्रा में यूज़ होते हैं। एंड ये इंडस्ट्रियल पैकेजिंग में यूज़ होते हैं। और ये क्या है, ये जो है ऑटो कंपोनेंट्स एंड मैट्स है। ऑटो कंपोनेंट्स में जैसे फ्यूल टैंक्स हो गए, रेन फ्लैप्स हो गए, और उसके बाद मैट्स हो गए, ठीक है, मैट्स जो है वो लाइफस्टाइल में आ गया। देन वैल्यू एडेड प्रोडक्ट अगर आप देखोगे तो ये है कंपोजिट आईबीसी, ये कंपोजिट सिलेंडर है, ये एमओएक्स फिल्म है, तो ये कंपोजिट आईबीसी उसी चीज़ में यूज़ होता होगा, ठीक है। एंड और नीचे चलते हैं और, और भी देखोगे तो हाईटेक प्रोडक्ट में जो है ये C N G cascade, C N G on board application और यूरिया टैंक्स, ठीक है। ऑन बोर्ड एप्लीकेशन मतलब कुछ बोर्ड में इसका एप्लीकेशन होता होगा। खैर तो ये सब चीज़ें इसके प्रोडक्ट है, तो आप समझ ही गए होगे ये क्या बेचती है क्या नहीं बेचती, ठीक है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे कहाँ कहाँ पे ये जो है इसके, एक सेकंड अगर मैं इसे थोड़ा जूम करूँ तो यहाँ पे आप सेंटर्स देख सकते हो कि कहाँ कहाँ पे ये जो है अपने प्रोडक्ट्स को भेजती है या फिर हेडक्वार्टर्स इसके कहाँ कहाँ पे है वो सब कुछ, ठीक है। यहाँ पे जैसे इधर है, फिर यहाँ पे है इंडिया में, फिर ये सब जगह पे। और अगर मैं थोड़ा इसे जूम आउट करूँ तो यहाँ पे देख सकते हो आठ रीजनल ऑफिस है, ठीक है, और थर्टी फोर प्रोडक्शन फैसिलिटी है। और अगर आप और भी जाना चाहते हो तो ये देख सकते हो ये कुछ ग्रुप कंपनीज हैं, ठीक है, जो यहाँ पे दिया हुआ है, और कुछ बाहर की है, कुछ इंडिया की है। जैसे ये देखो ये चाइनीज़ लग रही है मुझे तो, बाकी ठीक है। तो ये इसका बिजनेस हो गया। अब चलते हैं इसके फंडामेंटल्स पे। फंडामेंटल्स में सबसे पहले क्वार्टर्स में चलेंगे। क्वार्टर्स में आप देख सकते हो यहाँ पे 2022 एंड 23 को कंपेयर करेंगे तो यहाँ पे जो सेल्स है वो यहाँ पे इंक्रीज हुआ है, अच्छी बात है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट यहाँ पे 139 से 169 इंक्रीज हुआ है, अच्छी बात है। अगर आप देखोगे प्रॉफिट बिफोर टैक्स 77 से 92 इंक्रीज हुआ है, अच्छी बात है। नेट प्रॉफिट 57 से 65 इंक्रीज हुआ है, ये भी अच्छी बात है। तो यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट तो काफ़ी अच्छा रहा मैं कहूँगा, लेकिन इसके साथ ही मैं एक और चीज़ भी मेंशन करना चाहूँगा। अगर आप देखोगे तो ये जो सेल्स है, ठीक है, ये सेल्स हाईएस्ट एवर सेल्स है, मतलब आज से पहले इतना सेल्स कभी अचीव नहीं हुआ था, ठीक है। हाईएस्ट एवर सेल्स है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी जो है वो हाईएस्ट एवर है, ठीक है। अगर आप मार्जिन देखोगे तो मार्जिन भी अच्छा है, फोर्टीन परसेंट का मार्जिन बहुत अच्छा मार्जिन है। अगर आप देखोगे प्रॉफिट बिफोर टैक्स तो ये भी highest ever profit before tax है एंड नेट प्रॉफिट भी हाईएस्ट एवर है। तो नंबर्स जो है क्वार्टरली नंबर्स वो हाईएस्ट एवर है, इसका मतलब जो स्टॉक प्राइस है उसको भी अपने हाईएस्ट एवर पॉइंट पर ट्रेड करना चाहिए।
अगर वो अपने हाईएस्ट एवर पॉइंट मतलब ऑल टाइम हाई पे नहीं है, इसका मतलब हमें एक अपॉर्चुनिटी मिलता है सीधी तौर पे, ठीक है। तो खैर उसको देख लेंगे टेक्निकल में जा करके। अगर आप profit and loss statement देखोगे तो आप सेल्स इसमें देख सकते हो कि ट्वेंटी टू एंड ट्वेंटी थ्री में थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड से four thousand two hundred sales growth तो है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखोगे तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी पाँच सौ छः था, उससे बढ़ करके फाइव हंड्रेड सेवेंटी सेवन पहुंच चुका है, पाँच सौ सतहत्तर पहुंच चुका है। मार्जिन देखोगे तो चौदह तेरह परसेंट का ही इसका मार्जिन रहता है, पंद्रह चौदह तेरह इसी तरह घूमते रहता है, तो मार्जिन में कोई दिक्कत नहीं है इसको। और अगर आप प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखोगे 259 से 305 इंक्रीज हुआ है, अच्छी बात है। नेट प्रॉफिट 192 से 224 इंक्रीज हुआ है, अच्छी बात है। तो फिनेंशियल रिजल्ट्स में जो दोनों नंबर्स है, क्वार्टर्स के भी एंड ईयर एंडेड वाले भी नंबर्स काफ़ी अच्छे हैं। एंड अगर मैं ग्रोथ देखूं, ठीक है, मतलब यहाँ पे कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ जो मैं आपको हमेशा बताता हूँ कि ये तीन जो नंबर्स है, परसेंटेजेस है, ये मुझे बहुत इंपॉर्टेंट लगते हैं, जिसमें से ये दो मुझे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगते हैं एंड ये मुझे थोड़ा कम, हाँ इंपॉर्टेंट तो ऑब्वियसली यार प्रॉफिट ग्रोथ नहीं होगा तो कोई फ़ायदा भी नहीं है, बट हाँ मुझे ये दोनों थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगता है इससे, बाकी तीनों ही इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब ये नहीं कि आप ये दोनों को देखोगे एंड ये वाला छोड़ दोगे, ऐसा कभी नहीं करना। खैर तो यहाँ पे अगर आप देखोगे कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ, तो यहाँ पे जो पाँच साल तीन साल का सेल्स ग्रोथ है वो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा, ठीक है, मतलब सीधी सीधी बात कहूँ तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। लेकिन अगर आप ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ्स का देखोगे अट्ठारह परसेंट, तो ये मुझे कुछ हद तक ठीक लगा, मतलब इट्स ओके, बट मैं इसे भी वेरी गुड नहीं कहूँगा, इट्स ओके. और अगर आप प्रॉफिट ग्रोथ देखोगे तो प्रॉफिट ग्रोथ भी कुछ वैसा ही है, जैसा सेल्स ग्रोथ है वैसा ही सेम प्रॉफिट ग्रोथ है, ठीक है। और ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ्स में वही सत्रह परसेंट, तो ये भी वही ओके ही है, ठीक है। और स्टॉक प्राइस सी के बारे में हम बात करते नहीं है। अगर आर ओ ई की बात करें तो आर ओ ई मुझे कम लग रहा है। अगर यहाँ पे आर ओ ई फिफ्टीन से ट्वेंटी के बीच में होता तब मैं इसे ओके कहता, मतलब तब मैं इसे ओके या तो गुड कहता, बट यहाँ पे जो है ये टेन परसेंट जो है मैक्सिमम जा रहा है और पाँच साल और तीन साल का देखोगे तो आठ नौ परसेंट है, तो मुझे आर ओ ई तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा, ठीक है। और बाकी ये दोनों मुझे ओके ओके से लगे। तो ओवरऑल अगर ग्रोथ की बात करें तो कंपनी का ग्रोथ कुछ बहुत एक्सपोनेंशियल ग्रोथ नहीं है, कंपनी के पास ग्रोथ है बट बहुत मॉडरेट ग्रोथ है, बहुत ज़्यादा ग्रोथ नहीं है, ठीक है। ऐसा नहीं कि कंपनी एक्सपोनेंशियल अपने सेल्स को बढ़ा रही है, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो मुझे अगर आप पूछोगे profit and loss statement कैसा लगा, मतलब ये सारे नंबर्स कैसे लगे, तो मैं ओवरऑल कहूँगा एकदम ही मुझे न्यूट्रल से नंबर्स लगे, एकदम ही ओके से नंबर्स लगे। और अगर आप बैलेंस शीट की बात करो <clears throat> सॉरी अगेन, अगर आप बैलेंस शीट की बात करो तो रिजर्व्स मैं कहूँगा कंपनी के पास काफ़ी अच्छे रिजर्व्स है, काफ़ी अच्छे रिजर्व्स है कंपनी के पास। एंड बोरोइंग्स अगर देखोगे तो बोरोइंग्स सात सौ आठ सौ करोड़ की बोरोइंग्स है, नौ सौ करोड़ के बोरोइंग्स है, एंड कुछ खास बोरोइंग्स है नहीं।
और अगर आप देखोगे तो शॉर्ट टर्म में ज़्यादा है, लॉन्ग टर्म में कम है। एंड मैं हमेशा कहता हूँ शॉर्ट टर्म बोरिंग्स जो है वो सेफ होते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म बोरिंग थोड़ा प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं और हमेशा लॉन्ग टर्म बोरोइंग को कम होना चाहिए शॉर्ट टर्म बोरोइंग से, जो कि यहाँ पे है। तो मुझे बोरोइंग्स में कोई भी दिक्कत नहीं लगती है। और अगर आपको डर लग रहा है कि यार 800 करोड़ के बोरोइंग्स है और कंपनी तो यार बस 2000 करोड़ की कंपनी है और 800 करोड़ के बोरोइंग्स है, तो आप ये भी तो देखो 2000 करोड़ की कंपनी में बाई मतलब 2700 करोड़ की कंपनी में 2200 करोड़ के रिजर्व्स है। और अगर आप कैश देखना चाहोगे तो ये देख लो, कैश इक्विवेलेंट जो है 100 करोड़ के आसपास का कैश पड़ा हुआ है। तो कोई दिक्कत मुझे नहीं लगता, बैलेंस शीट एकदम परफेक्टली फाइन है। एंड इसके साथ कंपनी जो है एक्सपेंशन करती है हमेशा। अगर आप देखोगे तो कुछ ना कुछ सी डब्ल्यू I P में कंपनी का लगा रहता है। रिसेंटली इसने जो है आई बी सी अपना प्रोडक्ट लॉन्च किया, देन उसके बाद इसने जो है मैंने जैसे दिखाया यहाँ पे, just a second, okay so कहाँ मैंने दिखाया, यहाँ पे देख सकते हो इसके जो कुछ हाईटेक प्रोडक्ट्स है जैसे urea tank, C N G cascade and ये सब कुछ, ये भी इसने लॉन्च किया। तो अच्छी बात है। और कंपनी जो है नए नए प्रोडक्ट्स भी ला रही है मार्केट में, जो कि अच्छा लगा मुझे। और बैलेंस शीट मुझे स्ट्रॉन्ग लगा, कोई दिक्कत नहीं है बैलेंस शीट में। और अगर चलते हैं इन्वेस्टर्स में, तो इन्वेस्टर्स में अगर देखोगे तो यहाँ पे सबसे पहले F I Is and D I S की बात करते हैं। तो F I Is and D I Is है कंपनी में, जो कि अच्छी बात है। वैसे तो इतनी छोटी कंपनी में एफ I Is और डी I Is नहीं देखने मिलते हैं, बट एफ I Is और डी I Is है, ये अच्छी बात है। एंड अगर आप देखोगे तो इन्होंने जो है शेयर होल्डिंग थोड़ा कम किया है, मतलब डी I Is ने जो है ग्यारह परसेंट से घटा करके आठ परसेंट पे कर दिया है। और एफ I Is ने जो है उन्होंने भी यार चौदह बारह परसेंट था उससे घटा करके पहले सात परसेंट किया एंड अब जो है उसे थोड़ा बढ़ा करके आठ परसेंट, मतलब इन्होंने भी सेलिंग ही किया है, मतलब दोनों ने सेलिंग किया है। लेकिन ओवरऑल अगर आप देखोगे तो अभी भी आठ परसेंट एफ I Is और डी I Is है, विच इज़ गुड. अगर आप देखोगे पब्लिक, तो पब्लिक बत्तीस परसेंट है एंड बत्तीस परसेंट पब्लिक में एक सिर्फ यहाँ पे एच एन आई है, फंड है एक, और वो फंड सात परसेंट इनका लिया हुआ है। तो अगर आप सात माइनस कर दोगे बत्तीस में से तो कितने हो जाते हैं, बत्तीस में सात माइनस करोगे हो जाएगा पच्चीस। तो यहाँ पे पच्चीस परसेंट जो है वो यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर है, ट्वेंटी फाइव परसेंट जो है वो यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर है ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो मुझे यहाँ पे एफ I I से भी कोई दिक्कत नहीं है, डी I I से भी कोई दिक्कत नहीं है, रिटेल इन्वेस्टर भी ठीक है, पब्लिक भी यहाँ पे ठीक है। जो मुझे थोड़ा सा प्रॉब्लम है वो है प्रमोटर के साथ, मतलब प्रमोटर का फिफ्टी वन परसेंट स्टेक है एंड मुझे ये काफ़ी कम लग रहा है। और हाँ देखो, एक बात तो है कि प्रमोटर ने हल्की सी बाइंग की है, इस बार बहुत हल्की सी बाइंग की है, और प्रमोटर का शेयर होल्डिंग जो है कांस्टेंट ही रहता है। ऐसा वो नहीं है कि फिफ्टी, फिफ्टी वन परसेंट से वो ऊपर नीचे बेचते हैं, खरीदते हैं, बेचते हैं, खरीदते हैं, ये सब काम नहीं करते, ये अच्छी बात है। बट पर्सनली अगर आप मुझसे पूछोगे तो फिफ्टी वन परसेंट का स्टेक वो भी दो हज़ार, ढाई हज़ार करोड़ के कंपनी में मुझे थोड़ा सा कम लगता है। कम से कम मैं कहता हूँ सिक्सटी फाइव परसेंट से ऊपर होता तो मुझे काफ़ी अच्छा लगता, सिक्सटी परसेंट के भी ऊपर होता फिर मैं कहता यार चलो ओके है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और बाकी ये जो फिफ्टी वन परसेंट है ये मुझे थोड़ा सा कम ही लग रहा है।
तो ये चीज़ मुझे पसंद नहीं आया। बाकी shareholding pattern ठीक है, प्रोमोटर का थोड़ा मुझे कम लगा। और ये रही पूरे फंडामेंटल्स की बात। एक बार अगर मैं चार्ट के बारे में बात कर लूँ तो जैसे मैंने कहा था कि प्राइस को भी ऑल टाइम हाई पे ही होना चाहिए, तो प्राइस अपने ऑल टाइम हाई पे ही है, तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप मुझसे पूछोगे यार कि आ, क्या यहाँ पे शॉर्ट टर्म के लिए कुछ सोचा जा सकता है, तो मैं बोलूँगा देखो यार शॉर्ट टर्म के लिए सोचा तो जा सकता है। रिकमेंडेशन देखो पहले ही मैं बता रहा हूँ कोई रिकमेंडेशन नहीं है, ठीक है। मुझे लगता है कि लॉन्ग टर्म में मैं, ठीक है, मैं अपनी बात बता रहा हूँ, लॉन्ग टर्म में मैं इसमें जाना नहीं चाहूँगा। आप पूछोगे क्या रीज़न है, क्या कंपनी खराब है? मैं कहूँगा कंपनी खराब नहीं है, लेकिन कंपनी अच्छी है, कंपनी इज़ ओके, ठीक है, या कह लो company is good, but company is not very good, मतलब बहुत अच्छी कंपनी नहीं है, ठीक है, कंपनी ओके ओके सी है या कह लो गुड है। और uh, मैं क्यों नहीं जाना चाहूँगा, इसका भी रीज़न ये है कि कभी कंपनी अभी जो है एकदम ऑल टाइम हाई पे है एंड यहाँ पे लॉन्ग टर्म में जाना मुझे पर्सनली कोई सेंस नहीं बनाता मेरे लिए, तो इसी वजह से मैं लॉन्ग टर्म में नहीं जाऊँगा। शॉर्ट टर्म में अगर आप जाना चाहते हो तो आप जा सकते हो। मैं जैसे मैंने कहा शॉर्ट टर्म में मैं जो है स्मॉल कैप्स को हमेशा इग्नोर करता हूँ, स्मॉल कैप्स में कभी शॉर्ट टर्म में नहीं जाता, लेकिन अगर आप जाना चाहते हो तो ब्रेकआउट पे जा सकते हो, ठीक है। जैसे ये लेवल का ब्रेकआउट होगा, आपको पता ही है, जिनको जो शॉर्ट टर्म ट्रेड करते हैं उनको पता होगा ब्रेकआउट पे ट्रेड कैसे किया जाता है, रिटेस्ट पे और जो भी है। तो रिकमेंडेशन कुछ नहीं है, ठीक है। मैं मैंने अपना व्यू बता दिया कि मैं लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म दोनों में, शॉर्ट टर्म तो यार मैं करूंगा ही नहीं, रीज़न मैंने आपको बता दिया, लॉन्ग टर्म भी मैं नहीं करूंगा, रीज़न मैंने आपको बता दिया। तो बाकी जिनके पास है, जैसे इन्होंने जो कमेंट किया था, आप कंटिन्यू कर सकते हो। मुझे कोई खास दिक्कत नहीं लगता कंपनी में। कंपनी फ़िलहाल जो है <clears throat> सॉरी, कंपनी पहले थोड़ा ख़राब परफॉर्मेंस दे रही थी, बट फिलहाल जो है कंपनी का परफॉर्मेंस कुछ हद तक फिर भी इम्प्रूव हुआ है। और बाकी आप ऑब्जर्व करके ज़रूर देख सकते हो। अगर कंपनी, मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, ठीक है, जिन जो इन्वेस्टर्स हैं, अगर कंपनी ये जो ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ्स का अठारह परसेंट सेल्स ग्रोथ ये कंटिन्यू रखती है, ठीक है, <clears throat> सॉरी, अगर ये कंटिन्यू रखती है अठारह से बीस बाईस यहाँ तक पहुंचती है, तो मैं कहूँगा वेरी गुड होगा, फिर तो बहुत अच्छी बात होगी, सेल्स ग्रोथ अच्छा है, ठीक है। अठारह से बीस बाईस तक के रेंज में पहुंचती है तो भी मैं कहूँगा अच्छा है, और कंटिन्यू करना चाहिए बस कंपनी को। और रिटर्न ऑन इक्विटी अगर थोड़ा बढ़ाए तो कंपनी जो है अच्छी बन जाएगी मेरे हिसाब से। तो देखना, आप ऑब्जर्व करना। बाकी एंड करते हैं वीडियो को, एंड मैं एक बार देख लूँ। ओके सो वीडियो इक्कीस मिनट का हुआ है, ठीक है यार, उन्होंने कहा था कि तीस मिनट के वीडियो मत बनाओ, तो मैंने इस बार काफ़ी ट्राई किया एंड मैंने वीडियो जो है ट्वेंटी टू मिनट्स के आसपास का बनाया है, और इसे भी मैं कम करूंगा धीरे धीरे, मैं वीडियो को फिफ्टीन मिनट तक लाने की कोशिश करूंगा। और एंड करते हैं वीडियो को। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद and thanks for watching.